Vicky kaushal की फिल्म सरदार उधम का ट्रेलर फाइनली गुरुवार को रिलीज किया गया। सरदार उधम सिंह की इस बायोपिक ट्रेलर में विकी कौशल ने सिर्फ जबरदस्त दिख नहीं रहे, बल्कि ऐसा लग रहा है कि वो उरी the surgical strike के बाद एक और धमाका करने के लिए तैयार है। दरअसल फिल्म में विकी कौशल लीड रोल में है, जबकि डायरेक्शन सुजीत सिरकर का है। उधम सिंह हिंदुस्तान के इतिहास में ऐसे क्रांतिकारी हुई जो जलियांवाला बाग का बदला लेने के लिए लंदन पहुंच गए थे। गुरुवार को फिल्म के ट्रेलर रिलीज इवेंट पर विकी कौशल ने एक दिलचस्प खुलासा भी किया था। उन्होंने बताया था कि शूट से पहले बुरी तरह घायल हो गए थे विकी कौशल, जिसके चलते 13 टांके लगे थे विकी कौशल के चेहरे पर। विकी कौशल से पूछा गया कि क्या आप शूटिंग के दौरान सरदार उधम में घायल हुए थे? इसके जवाब में विकी कौशल ने बताया था कि सरदार उधम की शूटिंग से 4 दिन पहले ही वो किसी और फिल्म की शूटिंग के दौरान बुरी तरह घायल हो गए थे और उनके चेहरे पर 13 टांके लगाए गए थे। विकी कौशल ने कहा था कि मेरे गाल पर 13 टांके लगे हुए थे, मैंने अपनी फोटो ली और सुजीत दा को भेज दी, क्योंकि 4 दिन हमें सरदार उधम की शूटिंग शुरू करनी थी। विकी कौशल ने बताया कि फोटो देखकर सुजीत सिरकर ने उनसे कहा कि कोई बात नहीं, टांके लेकर आ जाओ। विकी कौशल ने बताया कि ट्रेलर में भी उनके चेहरे पर जो चोट के निशान दिख रहे हैं वो किसी और फिल्म की शूटिंग के हैं। विकी कौशल ने बताया कि फिल्म में उनके कई सारे लुक्स हैं जिनके बारे में जल्द ही लोगों को जानकारी मिलेगी। फिल्म सरदार उधम सिंह की बायोपिक है, जिनका जन्म 26 दिसंबर सन 1899 को पंजाब के संगरूर जिले के सुनाम गांव में हुआ था। फिल्म सरदार उधम सिंह की बायोपिक है, जिनका जन्म 26 दिसंबर सन 1899 को पंजाब के संगरूर जिले के सुनाम गांव में हुआ था। उधम सिंह के सामने ही 13 अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग हादसा हुआ था। बताया जाता है कि उधम सिंह ने तभी जलियांवाला बाग की मिट्टी हाथ में लेकर जनरल डायर और पंजाब के गवर्नर माइकल ओ डायर को सबक सिखाने की कसम खा ली थी। वो क्रांतिकारियों के दल में शामिल हो गए और बदला लेने के लिए लंदन पहुंच गए। वहां उन्होंने अपनी प्रतिज्ञा पूरी की। 4 जून 1940 को उधम सिंह को दोषी ठहराया गया और 31 जुलाई 1940 को उन्हें पेंटनविले जिले में फांसी दे दी गई थी। जी हाँ, तो ये है पूरी खबर सरदार उधम सिंह को लेकर। next9life की रिपोर्ट।